हालो दोस्तों टैक्स फार वेल्थ में आपका स्वागत है मैं ही मांचे कुमार आज हम एक बरे डिस्कुशन के साथ आए हैं कि मार्केट में बहुत तरह के भी प्रॉब्लम चल रही है मैं उसको स्लोडाउन भी कह सकता हूं और अगर आज अब 1,50,000,000 रुपए आभी हम एक अमाउंट की बात करने वाले है कि अगर आज आप 1,50,000,000 रुपए अपने पॉकेट में या अपने बैंक में लेके बैठे हैं तो आपके पास investment के safer option आज हम बात करें रहे हैं कि कैसे आप अपने पैसे को invest करके एक अच्छा option है आपके पास जहां आप अपने पैसे को सुरक्षित भी रखे और अच्छा investment भी ले करा है तो मेरे साथ आज मेरे दो मित्र हैं आप आप अलड़ी इनके बहुत वीडियो भी देख चुके हैं एक तो Amit और दूसरे हमारे पुसकर जी है तो आज हम दोनों से बात करेंगे और समझनी की कोसिस करेंगे कि कौन-कौन से ऐसे प्रोडक्ट है जहां पर हमें पैसे लगाने चाहिए साथ के साथ ये भी धिहान रखेंगे कि इसके tax के impact क्या पढ़ने वाला है कि जब आप के आफिन साथ को ढारेंगे तो कि मीठर स्टाइब भी करें तो को मेरे पस क्या-क्या ऑपी technologies घड़ने कर सकता हम तो अबेस्ट इसट सपश्चन के अवेलिबल है कि ATC के deductions के अलावा आप ATCCD की investment भी कर सकते हैं जो कि NPS और एक खास बात इस चीज के लिए यह है कि डेड़ लाख के अलावा आपको 50,000 की और additional deductions मिलती हैं दो फायदे हैं NPS में invest करने के एक जो आप current में अवेल कर सकते हैं और एक जो future में current में आप ही अवेल कर सकते हैं कि अगर आपकी tax liability suppose करते हैं 30% के bracket में fall करती है और यह 50,000 आपने NPS में invest कर दिया तो आपको सीधे 50,000 पर 30% 15,000 की net tax की saving हो गए इसको मैं income भी कह सकता हूँ कि आप इनकम है तो यह तो हो गया इसके अलावा हमारे पास क्या क्या च्वाइस हैं जहां पर हमें जाना चाहिए हमारे पास ULIP है हमारे पास PPF है LIC है ELSS है और इसके अलावा हम fixed deposits कर सकते हैं और भी बहुत सारे options हैं तो यह तो क्या लगता है कि यूलिप में आज की रेट में पैसा लगाना सही है इस सिनारियो में अगर मेरे से मैं एक चीज़ कहना चाहँगा कि यूनिक लिक इंसुरेंस प्लान जिसको आप यूलिप कहते हैं यूलिप का भी एक जो ताइम डुरेशन होता है वह बहुत एंप जाएम जाएम तो फिर तो मुझे लगता है यूलिप में एक अच्छे कॉम्परिटिव जो स्टडि करके जो अच्छे यूलिप से मार्केट में अवेलिबल जैसे कि हम किसी कंप्शनी का नाम भी नही लेना चाहेंगे जैसे बहुत सारे अच्छे अच्छे यूलिप मेरे क जाता टैसे करकेट को ह्यी एक बसू अच्छे यूलिप में न चाहिST है, कई अन्यूलिप में पाषी प्लाइलिकार थाल्य। और मैं उसको पूरी तरीके से ना भी नहीं के सकता हूँ, टैक्स सेविंग तो आपको इंस्टेंटली बेनेफिट मिल रहा है, और लॉंग तर्म में आपको एक रिटर्न भी मिल रहा है, बट मेरा यही फिर से कहना है, कि अच्छे क्वालिटी के यूलिप मेर आप जाते हैं, जिनका investment portfolio अच्छा है, जिनका investment portfolio अच्छा है, जिन्होंने अल्रेडी एक अपनी benchmark return दे रखी है, पिछले एक दो साल का क्रिपिया यूलिप में इंवेस्ट करने से पहले return नहीं देखें, दोस्तों, हमेशा एक अपना minimum 5-year का average return देखें, because average return will set up benchmark, एक जो benchmark होता है से return का, व आमित, एक चीज और कि बहुत ऐसे लोग है, उनका तो ठीक है, ATC में चाहिए, लेकिन हो सकता है कि बहुत ऐसे मेरी user viewers है, जिनका कहना है कि नहीं जी मैंने तो ATC में अलरी लगा रखा या पीछे से चला रहा है, तो अगर मैं और extra पैसा लगाना चाहता हूं, तो मेरे पास क्या-क्या options हैं, जैसे mutual for NCD, तो आपका क्या लगता है कि किस तरह की चीजों में जाना सही होगा, अगर बिलकुल safe play करना चाहते हैं, तो बेटर होगा कि FDs में invest कर सकते हैं, जिसे आपको, आपको sure and certain है, कि आपको इतना percent return मिले जाएगा, in fact NPS के बारे में एक और खास ची NPS में बढ़ा दें, आपको दो options मिलेंगे, जब आप retire होने की 60 years के age पे जाएगे, तो आपको एक लंसम amount बिल जाएगा, प्लस आप अपना retirement भी plan कर सकते हैं, कि आपको annuity में हर महीने आपको pension के amount बिल जाएगा, तो एक चीज अगर आप समझें, कि अगर NPS को भी देखा ज कि जो NCD हैं, उसमें एक तो कही ना कही रेटिंग का चकर तो हैं, अगर आप NCD में पैसा लगाते हैं, वो आपको corporate FD से अच्छे return देते हैं, लेकिन एक चीज है कि NCD में कही ना कही रिस्क है, IFSL की बात करें, ठीक है, गौर्णमें उसको बहुत कोसिस किया है, रिवाइब रहा है, जैसे कि अभी भी DHFL कंपनी होगे, जिनके NCD की पैमेंट्स में काफी डिफॉल्ट या डिले हुआ है, और जैसे ILFS इसका अपने एक्जाम्पल अलड़ी दिया है, और वी दो-तीन कंपनीों के NCD के पैमेंट्स में काफी डिले हुई है, तो मेरा यही कहना है कि इसक सेभी एक नए सर्कुलर के साथ आगी है, जिसमें से जो रेटिंग एजनसीय जैसे एक्रा हो गई, परिसी लोगे उनको काफी समभंस दिये है, और उनको काफी एक रेटिंग पॉलिसी के लिए कहा है, और रेटिंग पॉलिसी अगी कोई प्पनी कभी भी पहले पपलिश कर तो कहीं न कहीं सर मुझे लगता है, कि NCDs इसके लिए अच्छा है, जो प्रोडक्त को समझता है, और हमेशा NCDs में भी टॉप रेटिंग के साथ जाएं, ऐसे बहुत सारे ब्लुचिप कंपनिया, जैसे HDFC हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता था बट फिर भी ले रहा हूं, HDFC हो गई, PNB housing हो गई, इनके जो NCDs हैं, इनके जो NCDs हैं, इनके पास जो कॉर्पस था उसी पर डिपेंडेंटेंट हो, उनके लिए कहीं ना कहीं ना कहीं एक साथ रिस्की है, तो उनको मैं कहूंगा कि आप NCD लेते हैं, तो नो डाउट कि आपको लगबग 2-5% का इंट लेकिन अगर आप उसमें जाते हैं, तो एक चीज़ जरूर धियां रखें कि रेटिंग को बहुत अच्छे से समझ के हीं डालें, अदरवाइस आप किसी के कहने और अपने लोकल जो आपकी जो एजेंट घूमते रहतें, किरपिया उनसे साधान रहें, वो सबसे खतरनाक हो जाता है, आप अलग-अलग sectors में इनवेस्ट कर सकते हैं, तो suppose करते हैं किसी एक सेक्टर अपने जमाने में अगर नीचे जा रहा है, तो पॉस्टिबिलिटी पूरी है कि दूसरा sector हमारा ग्रो कर सकता है, तो अलग अगर बात करें तो कहीं ना कहीं होई जाए, तो mutual fund तो वन पॉर्टफोलिय पे पुसकराने की कोसिस करेंगे, यह तो हमारा एक सिंपल था, अगर मैं रिस्क लेने के लिए मेरी एज उस लेबल पे है, और मेरे पॉकेट में रिस्क लेने की कापसिटी है, रिस्क का मैं बात इसलिए कर रहा हूँ, मेरे हिसाब से अभी जो जो मुझे दूर रहना चाहिए और नहीं रहना चाहिए. तो मैं उनके हिसाब से पूछना और समझने जो आपने का मैं समझ गया, लेकिन जो मेरा यूजर जिसको सेयर मार्केट का एस नहीं पता है, मैं उसको अगर एड़ाइस दूँ कि क्या ये सही समय है, मैं ले में लें लेंगो समझे, मैं टेक्निक बिल्कुल मेरे हिसाब से सह तो अभी आप उसमें 40 रुपीज डेफिनिकल इनवेस्ट कर सकते हैं, तो एक चीज़ बता है, अगर मैं एक लाख रुपे या एक लाख रुपे लेके बैठा हूं और सोच रहूं कि सेयर मार्केट का टाइमिंग अच्छा है, मेरे हिसाब से कि अगर आप लॉंग टम के ल एक सेप्टेड मैंजमिंट प्रिंसीपल है, तो उसमें 80% जो हमारा फंड होगा वो बिल्कुल एक ब्लुचिप, एक लाज कैप और बिल्कुल से अच्छे सी कंती में जाएगा, जो कि रेप्यूटेट कंती है, जो कि रेप्यूटेट कंती है, जो कि अग्जेंपल दोंगा और 20% मैं डेफिनेटली थोड़ा सा रिस्प जादा लूँगा, बिकाज अल्टीमेटली मुझे अल्फा जनरेट करना, अल्फा मतलब मार्केट से, जो ज्यादा रिटर्न होगा, जितना, सबोज अग्जे 9% दे रही है, तो मैंने अगर शेयर मार्केट में मैं क्यों रिस् मेरा शेयर मार्केट का पोर्टफोलियो 15% रिटर्न देता है, तो 9, 15-9, which is 6% is the alpha, तो हमेशा इंवेस्टमें हम शेयर मार्केट में alpha के लिए करते हैं, तो मुझे लगता है 80% जो फंड है, वो आज की टाइम अभी वी मेड कैप, अब्लिक लार्ज कैप में डालना चाहिए हुआ था, जिस दिन आपको मार्केट में, जिस दिन आपको local news channel पे और domestic newspaper में भी, non-business newspaper में भी आने लगे, front page पे की stock market घर रहा है, that is the time to invest, because Warren Buffet का कहना है, buy when everyone is selling and sell when everyone is buying, तो वही वाली बात है, अब जो आम आदमी इस वीडियो को सर first time देख रहा है, उसको हम लोग यही कह सर कहना चाहा है, बिना knowledge के, आप invest, please, मत कीजिए, इसमें मैं एक चीज आएट कर दू, एक book है, Richest Person of the Babylon, पता नहीं आपने वो नाम सुनाएगे नि, उसमें यह एक theory है, कि जो writer था, उसमें एक आदनी की कहानी लिखी है, मैं इस जो बात है, इसमें इसे relate करनी की कोसिस कर रह प्रिशे से स्टोन खरीदने के लिए, और वो जब बिक मेकर गया और प्रिशे स्टोन खरीद के लाया, वो काँच ले के आए, तो हुआ क्या, उसको बात ने जो रियलाइज हो, जो कि आप बुक आप जा के परें, वो बहुत one of the best book है दुनिया मानी जाती है, कि आप जब पैसा दे रहे हैं, तो हमेसा experience आत्मी को दे, बिक मेकर को वो इस्टोन खरीदने के पते नहीं दे, उसके लिए से जब वो खरीदने के लिए तो काँच खरीद के आगया, तो जो पुसकर कह रहे हैं, उसके कहने का मतलब यही है, कि ज्यान भड़ा भड़ा है, मैं उस ज्या आप इन्वेस्ट करते हैं, तो आप क्या सोच के करते हैं, क्या आपके दिमाग में रहता है, मैं वही यह जूम करूंगा जो मेरा user है, उसी तरह से behave करेगा, तो स्टाक मैं अगर मुझे इन्वेस्ट करना पड़ता है, तो मैं सबसे पहले इस चीज को देखता है कि कंपनी क रिकॉर्ट क्या है, मैं इन्वेस्ट करने से पहले जैसा कि पुषकर ने कहा, रिसर्च बहुत जरूर है, बिना रिसर्च के इन्वेस्ट में नहीं करना चाहिए, क्योंकि हो सकता कि शॉर्ट रन में में को कोई कॉल मिल जाए, कोई टिप मिल जाए, को रेकमेंडेशन मिल या उसके basis में मैं invest कर दूँ और short term में को profit भी हो जाए लेकिन यह हमेशा जैसा कि advice कि इनों ने बिलकुल correct है कि अगर long run में अगर आपको play करना है आप पैसे से पैसा बनाना चाहते हैं तो जरूरी है कि आप fundamentals को समझें company के portfolio को कैसे रीड करते हैं उसके financial statements को कैसे रीड करते हैं इस चीज की समझ होनी चाहिए और एक बात और हर individual को यह decide करना होता है कि वह risk वाले assets में invest करना चाहता है या secure या safe play करना चाहता है जैसा अमीत ने बताया एकदम सही है कि अगर आप उस तरह की चीजों में जाना चाहते हैं तो knowledge की बहुत जरूरीदा और मैं एक चीज में जो अमीत ने कहा मैं add करूंगा कि उसकर एक हमें अपने user के लिए एक ऐसे video बनाने की चाहिए कि अगर आप stock pick करते हैं तो आपको fundamentally क अपने अपने दर्शकों के लिए लेकर आ रहे हैं और उसमें टोटल एडुकेशन प्रोग्राम इसी प्लेटफॉं टैक्स पर विल्ट के तुर प्रवाइड होने वाला है तो जरूर आप लोग इस चैनल को सुस्क्रिप्शन तो कर ही ले क्योंकि free of cost आपको ग्यान मिलने आपको बताना चाहूंगा एक एक एवरेज बंदा जो आज की टाइम स्टॉक मर्केश करते हैं मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा ऐसे लोग जो की कोर्स करवा रहे मीनिमम जो चार्ज करने रिकॉर्डेट सेशन का वह बीस अजार रुपे ऑनवर्ड होता है और चाली हम लो कि की मिचर फंट में फैसा लगाता हूं तो आई खिरेट का की थिर्स पासा राथ खता हैं awhile बट रहेज करें वो हो गया long term, उससे एक short period में आपने shares buy कर रखे हैं and sell कर देते हैं, तो वो हो गया short term, दोनों ही situations में अलग-अलग tax के provision है, आप tax and provision को cover करें, तो अब देखे, short term में क्या है कि 15% का rate है, और long term में 10% का है without indexation, और एक चीज और इसमें add कर दू कि अगर debt fund में है, तो उसका जो duration है 36 months है, यानि कि 36 months से जादा होने पर long term होगा, उससे कम होने पर short term होगा, तो आज हमने कोसिस की कि दो चीजों को cover करने की, और हर Saturday हम अब कोसिस करेंगे कि इस तरह का video ले के आए, कि जो की एक user feedback के हिसाब पे हम बनाने की कोसिस और user information के लिए देने की कोसिस करेंगे, तो आज हमारा जो topic था, वो हमने दो चीजों, एक तो risk और non-risk को cover किया, और दो हमारे जो मित्र थे, उन्होंने उसको बहुत अच्छे से बतानी की कोसिस की, कि हमारे पास क्या-क्या option है, और किस तरह से हम अपने पैसे को invest कर सकते हैं, without risk और risk, और risk में भी हमने एक कोसिस किया, risk को hedge करें, क्या यह सही वाड़ है कि, बिलकुल, और अगर आप लोगों को इसके बात भी कोई doubt रह चाता है, क्योंकि हर चीज और stock के advisory possible नहीं है, वीडियो में देना, but आप हमारे mail ID पे immediately mail लिख सकते हैं, हमें immediately comment करें, आपको within 12 hours, मैं फिर से बूल रहा हूं, within 12 hours आपको personally guide किया जाएगा, आपको educate किया जाएगा और आपको proper guidance दी जाएगे कि कहां invest करना है, thank you. इसमें एक चीज और तो बैड मैं भी कर दूँ कि देखिए, अगर आप कोई भी salary या और किसी भी तरह के business या किसी भी तरह के काम करते हैं, एक thumb rule तो बना लें कि आप जो भी कमाते हैं, minimum उसका 10% आप जरूर बचाएं और वो अपने आपको salary दें, salary देने का मतल़ कि अपन अपने लिए रखें और अपने लिए invest करें, अगर आप 10 साल में वो corpus देखेंगे तो जो आपकी एक साल की salary या income होगी उसकी equivalent होती है, यह बहुत बड़ा strategy है पैसा बनाने का, इसमें बाबने बात करेंगे लेकिन यह आप एक thumb rule जरूर बनाए, investment की जो आदत है तो बहुत पे भी है और हमारा website taxforwealth.com वहाँ पे भी जाके आप हमारे सारे वीडियो देख सकते हैं, अमित के और पुसकर के और पुसकर अब अपने वीडियो जो सीरीज की बात कर वो भी लेके आ रहे हैं, आप उसके बारे में भी देख सकते हैं, तो आज के लिए तना ही, बहुत बह अन्यवाद, थैंक यू